Prime TV, सच साहस सरोकार।
ओम नमः शिवाय। नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। आप हमारे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम बात अपने देश की। वैसे तो विश्व भर में तमाम तरह के दिवस मनाए जाते हैं और उन दिवस को मनाने का सबसे बड़ा जो उद्देश्य और कारण होता है वो ये होता है कि उस दिवस के प्रति लोगों को जागरूक करना, उस दिवस के महिमा बताना और उस दिवस की शुरुआत कैसे हुई और कैसे उस दिवस की जो रूपरेखा बनाई गई वो भी महत्वपूर्ण होता है। तो यहाँ पर विश्व समुदाय द्वारा, विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा तमाम तरह के दिवस बनाए गए, चाहे पर्यावरण, पर्यावरण दिवस की बात करें, चाहे महिला दिवस की बात करें, तमाम तरह के यहाँ पर दिवस विश्व की समुदाय है, संगठन है, उनके द्वारा बनाए जाते रहे हैं। और इन दिवसों का जो महत्वपूर्ण उद्देश्य वो होता है कि जनता के बीच जागरूक होना और व्यापक प्रचार प्रसार करना और जनता को इन दिवस की महत्वपूर्णता और विषय की महत्वपूर्णता पहुंचाना इस दिवस का उद्देश्य होता है। आज जो हम मुद्दे की बात करने वाले हैं वो बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा है, क्योंकि मुद्दा इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि इस मुद्दे का सीधा जुड़ाव हमारी जान से है, यानी हमारी जिंदगी से है। वो मुद्दा है रक्तदान महादान। रक्तदान को महादान इसलिए कहा जाता है क्योंकि जीवन रक्षक करने के लिए ये कारण में उपयोग में आता है और इसके बिना जीवन की रक्षा कर पाना संभव नहीं है। कोई ऑपरेशन होता है, कोई सर्जरी होती है, कोई चिकित्सा होती है, खासतौर पे कोई भी ओपन सर्जरी होती है उसमें बिना रक्त के आप सर्जरी नहीं करा सकते। तो यहाँ पर जो रक्तदान है वो महादान कहा जाता है। और आज 14 जून है और आज है विश्व रक्तदाता दिवस। और विश्व रक्तदाता दिवस के तहत 2004 से WHO विश्व स्वास्थ्य संगठन ने विश्व रक्तदाता दिवस की शुरुआत की। शुरुआत कैसे हुई? 1930 में एक वैज्ञानिक थे कार्ल लैंडस्टीनर, जिन्होंने जो ब्लड ग्रुप है उसकी खोज की थी और ब्लड ग्रुप की उन्होंने बताया था कि कौन-कौन से ब्लड ग्रुप होते हैं, A positive, B positive, A B positive, O positive, A negative, B negative, A B negative, O negative. 8 blood group उन्होंने बताए थे और तब से इन ब्लड ग्रुप पे लगातार लोग चर्चा भी करते हैं, जानते भी हैं किस तरह उपयोग करते हैं। कुछ सर्वग्राही हैं, कुछ सर्वदाता हैं। तो इस ब्लड ग्रुप की खोज के कारण उनको नोबेल पुरस्कार तक दिया गया और नोबेल पुरस्कार देने के चलते जो उनका जन्मदिन होता है वो 14 जून को होता है और 14 जून को उनके जन्मदिन पर उनको एक श्रद्धांजलि देने के नाते एक जो बेहतर काम उन्होंने किया है कि रक्त के ग्रुप यानी खून के ग्रुप बताए थे, उसके चलते 14 जून को उनके जन्मदिन को 2004 से विश्व रक्तदाता दिवस के रूप में मनाने का प्रयास किया जाता है। और ये विश्व रक्तदाता दिवस पूरे विश्व में मनाया जाता है, ये केवल भारत का नहीं है, पूरे विश्व में इसकी मनाया जाता है और इसकी जानकारी लोगों को दी जाती है और बड़े-बड़े जगहों पर इस तरह के कार्यक्रम होते हैं। साथ ही साथ व्यापक स्तर पर उस दिन रक्तदान भी होता है। चाहे हम भारत की बात करें, चाहे विश्व के अन्य देशों की बात करें, व्यापक स्तर पर रक्तदान होता है विश्व रक्तदाता दिवस के दिन, यानी आज के दिन। वैसे रक्तदान महादान होता है और लोग इसके प्रति बहुत सक्रिय भी हैं और समय समय पर रक्तदान करते रहते हैं। कुछ स्वैच्छिक रूप से करते हैं, कुछ संगठन के माध्यम से करते हैं और कुछ अपने लोगों की जान बचाने के लिए रक्तदान करते हैं। जब उनको कहा जाता है कि आपकी खून की ज़रूरत है और आपका हमको ब्लड चाहिए, आपका रक्त चाहिए, तब वो अपना रक्त देते हैं और अपने परिचितों की, अपने खास लोगों की जान बचाते हैं। तो 1930 में इसकी खोज हुई। जो वैज्ञानिक वैज्ञानिक थे कार्ल लैंडस्टीनर, उन्होंने खोज की। उसके बाद उनको नोबेल दिया गया। उनके जन्मदिन के मौके पर 2004 से रक्तदाता दिवस की शुरुआत हुई। पर मेरा मानना है जब 1930 में खोज हुई थी, उनको नोबेल पुरस्कार दिया गया। उसके बाद हम देख रहे हैं कि जो रक्तदाता दिवस मनाने का जो 2004 से मनाया गया, इसको हम पहले भी मना सकते थे, इसकी शुरुआत हम पहले भी कर सकते थे कि भाई रक्तदाता दिवस हम क्यों ना मनाएं, रक्त का व्यापक प्रचार प्रसार हो, किस तरह से रक्तदान महादान होता है, किस तरह जब हम रक्त का हमारे पास आरक्षित भंडार रहेगा तो किस तरह हम लोगों की जान बचा सकते हैं, किस तरह हम लोगों के काम आ सकते हैं। और रक्त देने से भी कोई समस्या नहीं है। रक्त देने से हमारी कैलोरी भी बर्न होती है, हमारा दिल भी दुरुस्त रहता है और साथ ही साथ हमारा वजन भी कम होता है। और जो रक्त हम देते हैं उसकी भरपाई 24 घंटे के अंदर हो जाती है। नई कोशिकाएं बनती हैं, नए आरबीसी बनती है, रेड ब्लड सेल्स बनती है। इसके अलावा जो आपका रक्त का स्तर है वो भी बढ़ता है और साथ साथ नया खून बनता है जो आपके लिए प्रभावशाली रहता है, फायदेमंद रहता है। तो यहाँ पर जो रक्तदान अगर हम करते हैं तो हमारे शरीर को भी उसका कुछ लाभ मिलता है और साथ ही साथ किसी की जिंदगी बचाने के लिए हम अपने शरीर का महत्वपूर्ण जो पार्ट है रक्त, उसको दे रहे हैं। भागी बोलेंगे कि बिना रक्त रक्त के मानव जीवन की संरचना संभव ही नहीं है। मानव जीवन को आप सोच ही नहीं सकते हैं। रक्त होना बहुत जरूरी है और लगातार इस कड़ी में प्रयास होते हैं और इस रक्तदाता दिवस के माध्यम से व्यापक स्तर पर रक्तदान शिविर लगाए जाते हैं और कई बड़े-बड़ी जगहों पर बड़े-बड़े कार्यक्रम होते हैं और लोगों को स्वैच्छिक रक्तदान के लिए प्रोत्साहित किया जाता है कि आप स्वेच्छा से रक्तदान करें। और देख रहे हैं कि इस रक्तदान के चलते देश में बड़ी संख्या में जो ब्लड बैंक हैं उनमें आरक्षित भंडार हो जाता है। पर अभी भी कुछ कमियां हैं। कमियां कैसे हैं? क्योंकि जब हम रक्तदान की बात करते हैं तो हमारे देश में लगभग लगभग इकतीस सौ आठ ब्लड बैंक हैं और इकतीस सौ आठ ब्लड बैंक के चलते बड़ी संख्या में रखरखाव भी होता है। अगर हम आंकड़ों की बात करें तो 2019 के एक आंकड़े के अनुसार हमारे देश में एक करोड़ तीस लाख यूनिट रक्त की आरक्षित भंडार होना चाहिए, यानी इतना रक्त हमारे देश में होना चाहिए अपने देश की आबादी के हिसाब से। ये मैं आंकड़ा 2019 का बता रहा हूं। और हमारे पास होता कितना है? हमारे पास जो अगर हम आंकड़ा माने तो लगभग लगभग नब्बे लाख यूनिट रक्त हमारे देश में आरक्षित भंडार के रूप में उपलब्ध रहता है। यानी लगभग लगभग तीस प्रतिशत जो रक्त है वो आरक्षित भंडार के रूप में नहीं हो पाता। और इसमें विडंबना एक बहुत महत्वपूर्ण है, मैं आपको बता दूं कि इस तीस लाख में भी मैं आपको बता दूं कि पांच लाख इक्कीस हजार सात सौ इक्यानवे जो यूनिट रक्त है, ये यूनिट रक्त बर्बाद हो जाता है। बर्बाद कैसे हो जाता है कि जहां पर रखरखाव होता है, जहां पर जिस टेम्परेचर में रखा जाता है, जिस व्यवस्था से रखा जाता है, उस व्यवस्था से रखा नहीं जाता और रक्त जो होता है उसकी बर्बादी हो जाती है, वो खराब हो जाता है। आप समझिए पाँच लाख इक्कीस हजार सात सौ इक्यानवे यूनिट रक्त, यानी कि जो टैंकर आपने देखे होंगे पानी के, वो छप्पन टैंकर ऐसे रक्त से भर जाए, इतना रक्त हमारा खराब और रखरखाव के चलते बर्बाद हो जाता है। भारत हमारा देश जिसकी आबादी 140 करोड़ के लगभग है और जिसमें केवल इकतीस सौ आठ ब्लड बैंक है। और सबसे विचित्र बात तो यह है कि चौदह जिलों के छिहत्तर, चौदह राज्यों के छिहत्तर जिलों में ब्लड बैंक ही नहीं है। सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न यहाँ भी है कि चौदह जो राज्य हैं, हमारे देश में उनतीस राज्य हैं, उनतीस राज्य के चौदह राज्यों के छिहत्तर जिलों में किसी में दो, किसी में एक, किसी में चौदह, किसी में आठ, किसी में नौ, ब्लड बैंक ही नहीं है। और जब ब्लड बैंक नहीं है तो वहां पर रक्त की जो पूर्ति होगी कैसे होगी? और जिसका खामियाजा भुगतती है आम जनता। खामियाजा कैसे भुगतती है? मैं आपको बता दूं, हमारे देश में प्रति वर्ष पंद्रह लाख लोगों की मौत रक्त न मिलने के कारण या पैसे की कमी के कारण हो जाती है। बड़ा आंकड़ा है। और इस आंकड़े को अगर हम और प्रसारित करेंगे तो यह आंकड़ा आता है कि देश में प्रति छह मिनट में एक व्यक्ति की मौत रक्त न मिलने के कारण हो जाती है। गौर करने वाला आंकड़ा है। हालांकि रक्तदान शिविर लगते हैं, रक्तदान को प्रचार प्रसार किया जाता है, रक्तदान महादान बोला जाता है और बड़े स्तर पर रक्तदान होता है, पर उसके बावजूद हमारे देश के पंद्रह लाख लोग अपनी जवां, अपनी जो जिंदगी है, अपनी जान है, वो रक्त ना मिलने के चलते गंवा देते हैं। बड़ा देश, बड़ी व्यवस्थाएं और बड़ा सिस्टम, बड़ा तंत्र, और उसके बावजूद इस तरह के आंकड़े भयभीत करने वाले हैं। भयभीत करने वाले इसलिए है कि जब हम इस आंकड़ों पर जाएंगे, प्रति छह मिनट में एक व्यक्ति की मौत हो जाती है रक्त न मिलने के कारण। भाई क्यों नहीं मिल पाता? रक्त मिल नहीं पाता या रक्त की कमी हो जाती है, उस पर भी गौर करने वाली बात है कि कई जगह रक्त नहीं मिल पाता क्योंकि पैसा मांगा जाता है और जो लोग पैसे देने में असमर्थ होते हैं उनको रक्त नहीं मिल पाता और उनकी जिंदगी रक्त ना मिल पाने के कारण खत्म हो जाती है, मौत हो जाती है। तो वहीं कई जगह ऐसा होता है कि रक्त होता भी है तो दिया नहीं जाता है या खराब हो जाता है। और बड़े आरक्षित भंडार हैं और कई जगह अगर मैं आंकड़ों की बात करूं तो देश के पांच राज्य ऐसे हैं जहां पर रक्त को उपलब्धता बेहतर है, यानी यहाँ पर सबसे ज़्यादा रक्त का आरक्षित भंडार है। उन राज्यों में महाराष्ट्र भी है, उन राज्यों में तमिलनाडु भी है, उन राज्यों में उड़ीसा भी है, उन राज्यों में उत्तर प्रदेश भी है। तो ये राज्य हैं जहां पर रक्त की उपलब्धता ठीक है, मांग से ज़्यादा है। तो वहीं कुछ राज्य ऐसे हैं जिनकी आप अगर उनके आंकड़ों पर गौर करेंगे तो वहां पर व्यवस्था बड़ी खराब है। यानी अगर वहां पर मांग पांच यूनिट की है तो वहां पर यूनिट लिया ही नहीं जाता है। लक्षद्वीप, दमनदीप, अंडमान निकोबार, आंध्र प्रदेश जैसे जो राज्य हैं जहां पर रक्त की उपलब्धता बहुत कम है, यानी यहाँ पर स्वैच्छिक रक्तदान बहुत कम होता है। यहाँ पर लोग रक्तदान के प्रति जागरूक नहीं है और इसके चलते होता है कि वहाँ पर मौत सर्वाधिक होती है। जब सर्जरी होती है, ओपन सर्जरी होती है, चिकित्सा होती है, शल्य चिकित्सा होती है, तो वहाँ बिना रक्त के संभव हो पाना मुमकिन नहीं होता। और जब वहाँ पर रक्त की कमी होती है तो लोगों को जान बता चली जाती है। और पंद्रह लाख प्रति वर्ष के जो आंकड़े हैं वो ये बात स्पष्ट करते हैं कि हमारे देश में रक्तदान महादान तो माना जाता है, पर उसके बावजूद रक्त की कमी के चलते लोग अपनी जान गंवा देते हैं। इस तरफ काम करने वाला है, क्योंकि केवल रक्तदाता दिवस को मना लेना, उस, उस दिन स्वैच्छिक रक्तदान शिविर को लगा देना, लोगों का रक्त इकट्ठा कर लेना महत्वपूर्ण नहीं होता। आपकी महत्वपूर्णता ये भी है कि आप रक्त का व्यवसायीकरण को रोकें, क्योंकि आज हमारे देश में रक्त तो है, उपलब्धता तो है। जो आंकड़े बता रहा हूं वो आंकड़े बता रहे हैं कि एक करोड़ तीस लाख यूनिट रक्त की आवश्यकता है और नब्बे लाख यूनिट रक्त हमारे पास उपलब्ध रहता है। तीस लाख तीस प्रतिशत जो रक्त नहीं उपलब्ध रहता है, पर तीस प्रतिशत रक्त भी उपलब्ध रहता है। क्योंकि मैं आपको बताया कि पांच लाख इक्कीस हजार सात सौ इक्यानवे यूनिट रक्त खराब हो जाता है, खराब रख रखाव के चलते फेंक दिया जाता है। तो यहाँ पर वो भी घटेगा, और जब वो घटेगा तो उसे पच्चीस परसेंट बचेगा, और पच्चीस प्रतिशत में भी मैं आपको बता दूं कि व्यवसायीकरण की भेंट चढ़ जाता है। व्यवसायीकरण की भेंट आप अगर आंकड़े देखेंगे, कई ऐसे बड़े बड़े मामले हैं जहां पर एसटीएफ गिरफ्तार करती है। उत्तर प्रदेश के कई जिलों में ऐसे मामले आए हैं जिनके रैकेट बड़े बड़े डॉक्टरों से जुड़े रहे हैं, बड़े बड़े उसमें लोग शामिल रहे हैं, और यहाँ तक कि यूनिवर्सिटियों के प्रोफेसर उसमें शामिल रहे हैं जो कि खून की कालाबाजारी करते थे, और सबसे बड़ी बात, सबसे बड़ा छलावा करते हुए रक्त के साथ मिलावट भी करते थे। यानी मिलावट वाला रक्त लोगों को तक पहुंचाते थे, और जब वो मिलावट वाला रक्त लोगों के चढ़ेगा तो वहां पर मानव जीवन को बचा पाना संभव ही नहीं हो सकता। तो ये जो अपराधीकरण हो रहा है, जो व्यवसायीकरण हो रहा है, हमारे लिए बड़ा नुकसानदेह है। नुकसानदेह इसलिए है क्योंकि विश्व के कई ऐसे देश हैं जहां पर रक्त के लिए कानून बना है। ब्राजील, ऑस्ट्रेलिया जैसे देश है जहां पर कानून है कि आप रक्त को बेच नहीं सकते, आप पैसा नहीं दे सकते, कोई पैसा नहीं देना पड़ेगा आपको रक्त लेने के लिए। और ऐसी व्यवस्था हमारे देश में कानून तो नहीं है, पर ऐसी व्यवस्था हमारे हमारे यहाँ के सरकारी अस्पतालों में है कि वहां पर आपको रक्त मिल जाता है। कई बार वहां पर रक्त आपको देना पड़ता है, आप रक्त दीजिए आपको रक्त मिल जाएगा आपके ग्रुप का। पर व्यवसायीकरण जो हो रहा है, अस्पतालों में मिलता नहीं है और निजी ब्लड बैंक मन मांगे कीमतों पर रक्त देते हैं और जो रक्त 450 मिलीलीटर जो कभी 1000 में 2000 में मिलता है, वो कभी कभी 8000 में आपको उपलब्ध होता है। और वो रक्त साफ है, शुद्ध है, इसकी भी कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि एक नेक्सस, एक गैंग की तरह रक्त का व्यवसाय हो रहा है, खून का व्यवसाय हो रहा है और बड़ी संख्या में लोग पकड़े भी गए हैं। मामले में 21 का मामला मैं आपको बता रहा हूं कि बड़ी संख्या में लोग, बड़ी 100 से 200 यूनिट रक्त भी मिला, पैसा भी मिला, तार भी मिले, जानकारी मिली और पता चला एक गिरोह चल रहा था जो उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल जैसे राज्यों से एक गिरोह चला रहा है और रक्त का धंधा कर रहा है और ये रक्त भी मिलावटी, ये मिलावट से भरा रक्त था। यानी कि कोरोना के समय में जब हमारा देश इस वैश्विक महामारी से लड़ रहा था, उस समय भी जो राक्षस प्रवृत्ति के लोग, बदनीति के लोग, उन्होंने मानव जीवन के साथ छल करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। और जहां पर एक तरफ नकली दवाइयां बेची जा रही थी, नकली इंजेक्शन बेचे जा रहे थे, तो वहीं मिलावटी रक्त भी बेचा जा रहा था, जिसकी धरपकड़ हुई। उसके बाद कई बड़े खुलासे मैंने आपको बताया, कई बड़े डॉक्टर और कई बड़े मैंने यूनिवर्सिटियों के प्रोफेसर तक इसमें शामिल रहे, कार्रवाई भी हुई। पर ये जो व्यवसायीकरण है, ये रोका नहीं जाता, प्रयास किए जाते हैं। ब्लड बैंक व्यवस्था करता है और साथ ही साथ कई बड़े पैथोलॉजी सेंटर्स में इस पूरे मामले में संलिप्त रहते हैं, क्योंकि गिरोह एक जगह से काम नहीं करता, एक का आधार होता है तो कहीं इसकी पहुंच होती है, क्योंकि कहाँ से रक्त रक्त लेना है और कहाँ तक पहुंचाना है, ये पूरे एक सिस्टम होता है, तंत्र होता है, और जिसके चलते लगातार हम देख रहे हैं रक्त का व्यवसायीकरण हो रहा है। कि हमारे देश में जहां पर 1107 सरकारी और 2000 के लगभग लगभग निजी ब्लड बैंक हैं, यानी सरकारी ब्लड बैंक कम है और निजी ज़्यादा है। और जब निजी ज़्यादा होंगे तो जाहिर तौर पर रक्त का व्यवसाय होगा, क्योंकि निजी ब्लड बैंक केवल केवल कमाने के लिए बैठे हैं, उनका काम केवल कमाना है। जब कमाएंगे तो वहां पर रक्त के व्यवसायीकरण को कोई नहीं रोक सकता। तो यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण यह है कि अगर आप कोई काम कर रहे हैं, कोई व्यवस्था कर रहे हैं, किसी चीज़ को बेहतर करने का प्रयास कर रहे हैं, तो आपको उसकी तमाम बिंदुओं पर काम करना होगा। हमारे देश की जो मांग है उसके हिसाब से हमको ब्लड बैंक बनाने पड़ेंगे। मैंने आपको बताया कि देश के चौदह राज्यों के छिहत्तर जिलों में ब्लड बैंक ही नहीं है, वहां पर आपको ब्लड बैंक चिन्हित करने पड़ेंगे। आपके हर जिले में एक सरकारी ब्लड बैंक खोलना पड़ेगा। जब आप हर जिले में एक से दो सरकारी ब्लड बैंक खोलेंगे तो निश्चित रूप से आपको निजी ब्लड बैंकों के जो व्यवसायीकरण पर उस पर आप रोक लगा पाएंगे।
क्योंकि जब किसी भी चीज़ का, किसी भी व्यवस्था का, किसी भी संसाधन का दुरुपयोग होता है, व्यवसायीकरण होता है, निश्चित रूप से उसके जो परिणाम आते हैं बहुत भयावह आते हैं। और रक्त न मिल पाना के कारण जो मौतें होती है, जो मैं आपको बताया जैसे पंद्रह लाख के लगभग मौत हो जाती है रक्त न मिलने के कारण, ये बड़ा आंकड़ा है और एक गंभीर आंकड़ा है। गंभीर आंकड़ा इसलिए कि जब हमारे देश में कोरोना के चलते बड़ी संख्या में लोगों की जान गई थी तो लोग सचेत हो गए थे और लोगों ने कहा था कैसे इस बीमारी से बचना है। पर वही अगर आंकड़े देखेंगे, तमाम दुर्घटना, तमाम बीमारियों और जो मैंने आपको आज मुद्दा बताया कि रक्तदान, रक्त न मिलने के चलते पंद्रह लाख लोग मर जाते हैं, तो ये भी बड़ा आंकड़ा है और उस पर भी गंभीरता से आपको विचार करना पड़ेगा। हमारे देश में अब कानून की जरूरत है, हमारे देश में व्यवस्थाओं की जरूरत है और हमारे देश में अब एक सिस्टम बनाने की जरूरत है कि रक्त का व्यवसायीकरण ना हो पाए, रक्त में मिलावट ना हो पाए, रक्त का अपराधीकरण ना हो पाए और रक्तदान जो महादान जिसको माना गया है वो महादान, महादान की कोटि पे विराजमान हो, वो महादान ही माना जाए। और कानून बनाने की जरूरत है कि अगर सरकारी ब्लड बैंक कम है तो आप सरकारी ब्लड बैंक को बढ़ाइए, जिससे कि निजी ब्लड बैंकों की जो मनमानी है वो बंद हो सके। और हम, मैं तो मानता हूं कानून ऐसा बने कि रक्त के लिए कोई पैसा ही नहीं लिया जाए। हम इसके लिए हम स्वेच्छा से रक्त भंडार बढ़ाएं, हम स्वेच्छा से अपने ब्लड बैंकों को बढ़ाएं, हम स्वेच्छा से तमाम माध्यमों से स्वैच्छिक रक्तदान को प्रोत्साहित करें। और जब स्वैच्छिक रक्तदान होगा, प्रोत्साहन होगा, व्यवस्थाएं होगी, तो निश्चित रूप से आपके अंदर, आपके देश में आरक्षित भंडार होंगे और आरक्षित भंडार के चलते निजी ब्लड बैंक अपनी मनमानी नहीं कर पाएंगे। कुछ समय बाद निजी ब्लड बैंक खत्म हो जाएंगे। रक्त, रक्त महादान है और जब रक्त को आप बेचने खरीदने के व्यवसाय में लग जाते हैं तो निश्चित रूप से मानव जीवन से इससे बड़े कटाक्ष कोई नहीं है, इससे बड़ी गंभीर व्यवस्था कोई नहीं है जहां पर हम रक्त को बेचते हैं और खरीदते हैं। रक्तदान को महादान माना गया है और इसको दान की श्रेणी में ही रखना बहुत बेहतर होगा और इसके लिए हमको स्वैच्छिक रक्तदान को बढ़ावा देना होगा। इसके लिए हमको देश में रक्त के रखरखाव पर बढ़ावा देना होगा, सिस्टम बनाना होगा और सरकारी ब्लड बैंकों को व्यवस्था में लाना पड़ेगा। क्योंकि जब तक हम व्यवस्थाओं में नहीं लाएंगे, जब तक हम तंत्र को मजबूत नहीं करेंगे, जब तक हम एक सिस्टम नहीं बनाएंगे कि सरकारी ब्लड बैंक कैसे आगे आए, तब तक इस चीज को बेहतर करना संभव नहीं है। तो रक्तदान महादान है और रक्त को बेचना और खरीदना बंद करना होगा। और खरीदना तभी बंद हो पाएगा जब हमारे देश में रक्त को दान मानकर उसको दिया जाएगा। और इसके लिए सरकारी ब्लड बैंकों का होना जरूरी है, आरक्षित भंडार होना जरूरी है और साथ ही साथ जो चिकित्सालय है सरकारी, वहाँ पर रक्त की उपलब्धता होना बहुत जरूरी है। व्यवसायीकरण को रोकना होगा, अपराधीकरण को रोकना होगा, रक्त में मिलावट को रोकना होगा, तभी रक्तदान की महादान की परिकल्पना को जो विश्व रक्तदाता दिवस मनाया जाता है उसको आप साक्षात कर पाएंगे।
आगे बढ़ना है, रक्तदान को महादान के रूप में अपने आप में समाहित करना है, उसको समझना है और साथ ही साथ स्वैच्छिक रक्तदान को बढ़ावा देना है। साथ ही साथ मैं अपने इस कार्यक्रम के माध्यम से सरकार से ये उम्मीद करूंगा कि आप ब्लड बैंक बनाएं, जिन राज्यों में, जिन जिलों में ब्लड बैंक नहीं है वहां पर उपलब्ध कराया जाए और एक टारगेट बना के चलें कि एक लक्ष्य बना के चलें कि हमको प्रत्येक जिले में इतने ब्लड बैंक बनाने हैं जो सरकारी हो, जहां पर रखरखाव हो और लोगों को अपनी जान रक्त के चलते ना गंवानी पड़े। तभी मानव जीवन का एक जो सभ्यता है, जो मानव जीवन की एक उत्पत्ति है, जो मानव जीवन की एक संरचना है और मानव जीवन की एक उत्कृष्टता है, इसको साकार किया जा सकता है। हम मानव हैं और यहाँ पर रक्तदान को महादान समझते हुए हम अपनी ज़िंदगी को जिएं, रक्तदान करें और लोगों को बचाएं, क्योंकि रक्तदान से बड़ा कोई दान ही नहीं होता है। जीवन की रक्षा करने वाले रक्तदान को हमेशा सर्वोपरि रखें और स्वच्छ रक्तदान को प्रोत्साहित करें। साथ ही साथ जो व्यवसायीकरण है, अपराधीकरण है, उस पर रोक लगाएं। तो आज की चर्चा में इतना ही। मुझे दीजिए अनुमति। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।